सद्गुरू, मृत्यू को हमेशा अंधकार्माए और भयानक क्यों दिखाया जाता है? इसमें उदासी क्यों है? इससे इतना डर क्यों जोड़ा हुआ है? अगर आप ज्यादतर सभ्यताओं, प्राचीन सभ्यताओं को देखें, तो सभी में एक तरह की उदासी और अगर आप प्रतीकों को भी देखें, तो यह अमराज उसके प्रतीक हैं, या फिर अगर आप देखें, या अगर आप ग्रीम रीपर को देखते हैं, तो आप उसमें थोड़ी उदासी, अंधेरा और इसी तरह की छवियाम रित्यों से जुड़ी हैं, ऐसा क्यों है सद्कुरू? अगर हम ये देखें कि दुनिया के इस हिस्से में मौत को कैसे देखा और दर्शाया गया है, तो आप पाएंगे कि मौत भयानक नहीं मानी जाती, लेकिन सिर्फ जीवत लोगों के लिए मौत उदासी है, क्योंकि उनका नुकसान हुआ है, नुकसान हमेशा उदासी देता है, चाहे वह छोटी चीज का हो या बड़ी चीज का, जब लोग को एक कीमती चीज खो देते हैं, तब वे तूट जाते हैं, नुकसान चीजों का हो सकता है, ये लोगों का हो सकता है, और तमाम चीजों का हो सकता है, तो मौत के बारे में ये उदासी सिर्फ जिन्दा लोगों से जुड़ी रही है, पर खासकर इस संस्कृती में, मृत्यू को हमेशा एक शांदार घटना की तरह दर्शाया गया है सिर्फ आज कल ही भारतिये लोग पस्चिम की नकल कर रहे हैं और सिर जुका कर चेहरे लटका कर चल रहे हैं वरना आज भी ये होता है, जब लोग मरते हैं तब हम सफेद कपड़े पहनते हैं, नकि काले कपड़े उसके पीछे एक विज्ञान है, वो मैं बाद में बताऊंगा सबसे बढ़कर कई शांदार कहानिया हैं एक कहानी इस प्रकार है, शिव हमेशा महाश मशान में इंतजार करते रहते हैं उसे उन्होंने अपना निवास बना लिया है, क्यूंकि वो इंतजार कर रहे हैं और जब भी कोई मरता है, तब वे नाच कर जश्न मनाते हैं वे इतने अजीब क्यों हैं? चलिए, जीवन के बुनियादी पहलू को समझते हैं क्यूंकि जीवन और मृत्यू दो अलग चीज़ें नहीं हैं जिसे हम जीवन कहते हैं, वो अभी ज्यादतर लोगों के अनुभव में उनके द्वारा इकठा किया गया शरीर है और एक खास मात्रा में विचार और भावनाएं हैं जो उन्होंने अपने आसपास से एकठा की हैं जो इंसान अपने जीवन की प्रकृती पर थोड़ा सा भी ध्यान देता है वो साफ तौर पर देख सकता है कि शरीर एकठा किया हुआ है मानसिक सनरचना भी इकठा की हुई चीज है अब जीवन इन चीजों से परे है तो जिसे आप जीवन कहते हैं वो है जब आप बच्चे थे तब आपने साबुन के बुलबुले जरूर उड़ाए होंगे जब आपने बुलबुला उड़ाया तब बुलबुला असली था पर बुलबुले के अंदर बस चारों तरफ की हवा थी जब बुलबुला फटा, तब साबुन के पानी की एक बूंत फर्ष पर गिरी, बाकी बुलबुले के अंदर मौजूद बाकी पूरी चीज कहां गई, उसे आप कभी नहीं देख सकते, क्योंकि वो कभी थी ही नहीं, वो हर चीज का सिर्फ एक हिस्सा थी जीवन की प्रकृती भी यही है, यह पूरा भ्रमांड, जीवन्त जीवन का विशाल संग्रह है, आपने एक बुलबुला बनाया, जब बुलबुला फटा, और उनके लिए जो अगर किसी इनसान में दूसरे पहलू की समझ है, या वह दूसरी तरफ का बोध रखता है, आईए चलिए जीवन और मृत्यू को ऐसे समझते हैं, आप दिवार के इस तरफ हैं, और कोई दूसरा दिवार की दूसरी तरफ, जब बुलबुला फटा, और जो हवा उसमें थी, या वह जीवन जो उस बुलबुले में फसा हुआ था, वो मुक्त हो गया, और दूसरी तरफ जो ह हमेशा बताया गया है.